भाई कौन सा कौन सा वैक्सीन आप दे रहे हैं किसको? इसलिए कि वैक्सीन की असर और इफिकेसी जो है वो बड़ी ज़रूर। मिसाल के तौर को पहले जो लोगों को वैक्सीनेट हो रहे हैं, क्या उनको साइनोफार्म मिलेगा कि उनको मॉडर्ना मिलेगा, क्या उनको फाइजर मिलेगा, क्या उनको स्पुटनिक मिलेगा, कौन सा वैक्सीन है जो उनको मिलेगा?
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज मैं आपके लिए एक नया पाकिस्तानी वीडियो लेके आई हूँ, तो एक बार वीडियो देखिए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें। मैं मिलती हूँ आपको वीडियो के आखिर में।
बड़ी अच्छी खबर है, इमरान साहब और हिलाली साहब सब पाकिस्तानी जानते हैं कि फाइनली कोरोना वैक्सीन अब पाकिस्तान पहुंच रही है, तैयारे में लोड भी हो चुकी है चाइना की तरफ से और कुछ ही ज़ाहिर है घंटों में पहुंच भी जाएगी और उसके बाद फिर आवाम तक पहुंचेगी। इस सिलसिले में बात करना बड़ा ज़रूरी है। सर, क्या लग रहा है आपको कोरोना वैक्सीन पर हुकूमत पर बड़ी तनकीद हो रही थी कि जी इनकी कोई प्लानिंग नहीं है, कोई पता नहीं है कहाँ से मंगवा रहे हैं, कब आएगी, कितने लोगों को मिलेगी, कुछ नहीं पता।
अब और भी तनकीद होगी, इसलिए लोग पूछेंगे भाई कौन सा कौन सा वैक्सीन आप दे रहे हैं किसको? मिसाल के तौर को पहले जो लोगों को वैक्सीनेट हो रहे हैं, क्या उनको साइनोफार्म मिलेगा कि उनको मॉडर्ना मिलेगा, क्या उनको फाइजर मिलेगा, क्या उनको स्पुटनिक मिलेगा, कौन सा वैक्सीन है जो उनको मिलेगा और किस बेसिस पे आप वो वैक्सीन को तकसीम करेंगे? अब तो बहुत ही बड़ी बातें आ जाएंगी ना।
अच्छा।
इसलिए कि वैक्सीन की असर और इफिकेसी जो है वो बड़ी ज़रूर। कोई वैक्सीन है, एक जॉनसन एंड जॉनसन का भी नया आया है, वो साठ फीसद छियासठ फीसद है, वो फाइजर जो है वो 95 परसेंट है, मगर दूसरे जो हैं सत्तर है, कोई अस्सी है। देखिए तो किस बेसिस पे ये तकसीम होगा? कोई कहेगा कि मुझे 95 चाहिए तो क्या आप उसको छियासठ दे देंगे? तो ये बड़ी बातें हैं जो मेरे ख्याल में ये गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि अब वैक्सीन्स तो आ रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है, मगर ये कैसे होगा तकसीम, किस बेसिस पे होगा? बूढ़ों को ज्यादा
जी, इसके लिए उन्होंने बिल्कुल बनाई हुई है स्ट्रेटेजी कि पहले जो हैं, जो खुद, जो खुद लोग हैं जो ट्रीट कर रहे हैं, जो स्टाफ है, मेडिकल स्टाफ, उनको पहले मरहले में दिया जाएगा, सबसे पहले उनका सिक्योर होना ज़रूरी है।
वैक्सीन मिलेगा क्या? नहीं नहीं, वो तो आप तो मुझे नहीं समीना, आप तो मुझे बता रही हैं जो ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस है वो तो छोड़ें, मैं कह रहा हूं उनको कौन सा वैक्सीन देंगे?
हम्म हम्म
मॉडर्ना देंगे, साइनोफार्म देंगे, जॉनसन एंड जॉनसन देंगे, स्पुटनिक देंगे, कौन सा देंगे और क्यों?
अच्छा, ठीक, यानी किस एज ग्रुप के लिए कौन सी वैक्सीन ठीक है, क्योंकि मुख्तलिफ दो तीन तरह की अब तो आ रही है ना आने वाले दिनों में। ठीक है, यानी आपको लगता है कि अभी मजीद भी इसमें, हाँ, इसमें मजीद भी क्लैरिफिकेशन की ज़रूरत है।
चार पांच।
लेकिन इमरान साहब, थोड़ा सा इस हवाले से आप जो इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहे वो भी शेयर करें और साथ साथ वज़ीर ख़ारजा ने ये बताया कि जी अवाम के लिए तो ये वैक्सीन मुफ्त भी फराहम की जाएगी हुकूमत की तरफ से जो होगी, तो इस अमल को आप कैसे देखते हैं? एक अच्छा फेल है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी चलें, शुक्र है कुफर टूटा खुदा खुदा करके कि चले आ तो गई।
हम्म।
ये अलग बात है कि जो हिलाली साहब कह रहे हैं कितने ही सवालात हैं, लेकिन ये अच्छी बात है, हुकूमत ने बिलाखिर ये अच्छा फैसला किया और अच्छा काम किया कि मंगवा ली। अब आज जो पाँच लाख आ रही है वो तो है साइनोफार्म।
हम्म।
उसके बाद हिलाली साहब जो आप बात कर रहे हैं ना, उन कंपनीज की तो आ ही नहीं रही ना, फाइजर की आ रही है ना जॉनसन एंड जॉनसन की आ रही है, यहाँ तो आइसो आइसोजाइनिका की आएगी। अब वो हाँ जी, अब उसमें ये चीज़ें हैं कि जो आएगी कंपनी जिसकी आएगी वहाँ पे वो ही इन्होंने देनी है ना, क्योंकि फाइजर या दूसरे जो मल्टीनेशनल्स हैं उनको तो पहले ही दूसरे मुल्कों से भी काफ़ी ऑर्डर मिल चुके हैं। लेकिन मैं समझता हूँ हुकूमत ने एक अच्छा काम किया है और साठ साल से जो जायद उम्र लोग हैं उनके लिए भी जो स्ट्रेटजी बनाई गई है वो भी बेहतर है कि उनको पहले ये वैक्सीन दी जाए ताकि बिल्कुल बिल्कुल है, बिल्कुल ऐसे ही है।
प्रायोरिटीज़ जो रखी गई हैं, तो हम उम्मीद कर सकते हैं कि आने वाले दिनों में सिलसिले में कुछ कहना चाह रहे हैं लाल साहब?
देखिए देखिए नहीं हाँ प्लीज़ देखिए, दो तीन चीज़ें समझिए प्लीज़।
जी
मैं ये कह नहीं कह रहा हूँ कि ये अच्छी बात नहीं है, बहुत अच्छी बात है ये, मगर ये उन्होंने वादा किया था, जो शुक्र है ये वादा पूरा हो गया था, शुक्र है शुरू होगा, मगर पाँच लाख तो कुछ नहीं है ना, हर आदमी को दो two hundred and thirty million people हैं इस मुल्क में, वो कब ख़त्म हो, कितने देर में वो सब होगा सोचना चाहिए।
हम्म।
मगर मैं फिर आपको कहता हूँ, मैं किसी डॉक्टर और साइंस बेस्ड एक एक पढ़ना चाहता हूं या सुनना चाहता हूं कि किस बेसिस पे ये ये इनको एलोकेशन करेंगे।
ठीक
क्या बुड्ढों को आप फाइजर देंगे?
ठीक है, हम्म।
फाइजर जो इतना रिस्की है, मिसाल के तौर पे अगर फाइजर नहीं आ रहा है ये कह रहे हैं, तो कौन सा है जो लेस रिस्की है बुड्ढों के लिए, कौन सा एज ग्रुप है जिसको क्या देंगे, ये सब चीजें there are important.
ठीक, ये होंगे डिफाइंड बिल्कुल, ये आपके कंसर्न बिल्कुल ठीक हैं, जायज़ हैं, और वी होप के इस सिलसिले में भी जब इतनी सारी चीज़ों में प्लानिंग हो रही है तो इसमें भी कुछ ना कुछ चीज़ें आ जाएंगी इंशाल्लाह होपफुली।
अब ये हम ये समझना चाहिए।
लेकिन वैसे वो ये ज़रूर कह रहे हैं कि जी सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो नाकाम हो चुके हैं इस्तीफ़ा देने में, और उन्होंने ये भी कहा है कि ये उनके लिए एक बाइज़्ज़त मौका था कि वो तमाम तनाज़ात से हटकर अपनी अपनी आराम से इज़्ज़त बचा लेते, क्योंकि काम तो उनसे हो नहीं रहा। साथ ही साथ उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को भी मैसेज दिया कि जी ख़ुद को तनाज़ात से दूर कर ले, सियासी जमातों को ख़ुद चीज़ें जो हैं हमारी रिजॉल्व करने दे। एक जो उन्होंने बीच में एक इंदिया दिया है आगे की लाहे अमल का, वो ये है कि जी लॉन्ग मार्च, अदम एतमाद या इस्तीफ़ों के हवाले से आइंदा इजलास में गुफ्तगू होगी तो फिर कोई लाहे अमल का ऐलान किया जाएगा। तो इस तरीके का उनका एक ट्वीट ये आया।
सबीना।
देखिए, मैं लाहौर के मार्च के बाद आपको कहा था कि इनमें हवा ख़त्म हो गया है पीडीएम का। इन्होंने क्या हासिल किया है? क्या सिलेक्टर्स तगड़े नहीं हो गए हैं?
बहुत तगड़े हो गए। क्या रेजिग्नेशन इन्होंने हासिल किया? क्या गवर्नमेंट हिली हुई है? बिल्कुल नहीं। ये जलसे बिल्कुल बेकार, और जितने स्टेज पे लोग चढ़े हुए थे सब झूठे नजर आ रहे हैं अभी तो। ये एक ही चीज इन्होंने हासिल किया है, इन्होंने कोरोना फैलाया है, नफरतें बांटी हैं और इत्तेहाद जो है वो उस पर कम हुआ है और कुछ नहीं हुआ है इसमें। I mean it's terrible. अगर आप मैं मैं आपको एक एक करके नाम ले सकता हूं। मौलाना साहब देखिए, इससे इनसे इस, इस उनके चेयरमैनशिप से, पीडीएम के चेयरमैनशिप से पहले उन्होंने सीट खो गए थे, उनको ऑनरेरियम बारह करोड़ नहीं मिल रहा था जो वो मिलना चाहिए था, वो कश्मीर कमेटी के से चेयरमैनशिप से।
हम्म। कश्मीर कमेटी।
उनको अपना घर जो था, हाँ, उनका घर जो था मिनिस्टर्स एनक्लेव में वो ख़त्म हो गया था, वो आइसोलेट हो गए थे, उनकी पार्टी अब टूट गई है, उनका स्टैंडिंग जो है कम हो गया है, वो अब थूक के चाट रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि हम मैं ये जो इदारा है, ये जो कह रहे थे हम ऐसी की तैसी तुम्हारे को कर देंगे, ये कह देंगे छोटा सा गिला है, ये तुम लोग हम we are all in a family, ये छोटा सा गिला है और कुछ इससे ज़्यादा नहीं है। इनकी अपनी लिबर्टी थ्रेटन हो गई है, ये किसी वक्त भी जेल पे जा सकते हैं। तो ये क्या माने कि अभी भी ये नहीं मान रहे, अभी भी ये समझते हैं कि कुछ हो सकता है। ये क्यों कह रहे हैं फौज को कि भाई तोड़ो मत पार्टीज को? भाई तुम अगर इकट्ठे हो तो कैसे टूटेगा पार्टी?
हम्म।
तो ये तो मत कहो कि उनको उनको अपील कर रहे हो कि आप मेहरबानी से पार्टियों को ना तोड़ें।
ठीक। चलिए आपने सही है। फिर यानी एक तरफ आप ये भी अपील कर रहे हैं कि आप इंटरफेयर ना करें, हाँ, और फिर साथ ये भी कह रहे हैं कि जी आप इंटरफेयर करें एक तरह से।
उनके देखिए उनकी हालत क्या हुई है पार्टीज की। हाँ, और वो नाजायज और वो नाजायज सेनेट जो इन्होंने कहा ये नाजायज सेनेट को वो खुद मेंबर बनना चाहते हैं, शायद अभी पचास करोड़ इकट्ठे करेंगे सीट खरीदने के लिए।
ठीक।
What is this यार, फॉर गॉड सेक।
हेलो दोस्तों, तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मुझे आपसे एक रिक्वेस्ट करनी है कि आप लोग जो भी इंडियन यूट्यूबर हैं उनके जो वीडियो होते हैं पाक के ऊपर, उनको आप डिसलाइक ना करें, क्योंकि यार अपने काका जो है ना वो पाकिस्तान वाले, वो बैठे हुए हैं डिसलाइक करने के लिए, तो आप तो कम से कम लाइक करो। और रही बात comment की, तो comment भी आप इंडिया के सपोर्ट में कीजिए जिससे पाकिस्तानों के पिछवाड़े में आग लगे, ठीक है। उनके हमारे सपोर्ट में करो यार, उनके विरोध में क्यों करो, उसके लिए तो वो खुद ही हैं।